Welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपको ये ब्यूटीफुल से फंदे लगाना सिखाऊंगी, किस तरह से हम ये बॉर्डर बनाते हैं वो आज की वीडियो में सिखाऊंगी, किस तरह से मैंने ये फंदे लगाए हुए हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान है, बहुत आसान तरीके से मैं आपको ये बनाना बताऊंगी, ठीक है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, किस तरह से हम ये फंदे लगाते हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं। तो इसको लगाने के लिए आप ले लीजिए वूल और साथ में चाहिए आपको सिलाई, मतलब निटिंग नीडल्स। तो सबसे पहले वूल, कोई भी वूल आप ले लीजिए, जिस भी वूल में भी आप लगाना चाहते हो। हम क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी आपको धागे, जितने फंदे लगाने हैं उसी हिसाब से आपने यहाँ पे धागा रखना है, ठीक है। मैं इसको, मैंने एक बार इसको फोल्ड किया, यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने टू लेयर में रखा। अब इसकी तीन लेयर हम कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद एक लेयर हम और कर देंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे चार लेयर हो गई हैं धागे की, ठीक है। हमने मतलब फोर लेयर में हमने धागे को डबल कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोर लेयर कर ली हमने धागे की। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे हम बनाएंगे एक लूप, ठीक है। हम यहाँ पे एक फंदा बनाएंगे, यहाँ पे मैं बना रही हूँ एक फंदा, फंदा बना लिया। आप देख सकते हो एक लूप हमने ड्रॉ कर लिया, यहाँ पे एक लूप हमने बना लिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे हम लूप बनाते हैं देखिए इस तरीके से हम करेंगे। ये यहाँ पे ध्यान से देखिएगा क्योंकि यही चीज देखने लायक है। ये इस तरीके से हमने यहाँ पे एक फंदा बना लिया, ठीक है। जो चार धागे हमने किए हैं वो मैंने लिए अंगूठे के ऊपर, जो सिंगल धागा है वो इस तरीके से मैंने इस अंगूठे के ऊपर ओवरलैप करते हुए लिया है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए एक फंदा हमने इस तरीके से डाल लिया। अब जो दूसरा फंदा है उसमें हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो पहला लूप डाला हमने इस तरीके से डाला, ठीक है। अब दूसरा लूप हम किस तरीके से डालेंगे, ऐसे हम करेंगे, धागे को इस तरीके से करेंगे। मतलब पहले हमने ऐसे किया था धागे को, अब हमने इस अंगूठे के यहाँ पे देखिए इधर से हम सिलाई को डालेंगे, यहाँ से धागे को पकड़ेंगे और इसको ऐसे छोड़ देंगे। तो ये हमारे दो फंदे यहाँ पे हो गए। और फिर से देखिए क्या करेंगे, ये देखिए ऐसे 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 एक फंदा बनाया, ठीक है। अब दूसरी बार हमने धागे को देखिए ऊपर ला रहे हैं हम इस ऐसे, और यहाँ से हमने पकड़ना है, यहाँ के नीचे से ले गए और फिर इस धागे को पकड़ेंगे। तो यही दो फंदे हम बार बार रिपीट करेंगे। ध्यान से देखिए, पहले क्या करेंगे, पहले ऐसे हमने किया, अब दूसरी बार हम ऐसे करेंगे, ऐसे, और इस तरीके से हमने धागे को पकड़ना है, ठीक है। फिर से देखिए ये ऐसे एक फंदा और अब इस तरीके से दूसरा फंदा बनाएँगे। ये जो फंदे हमारे जोड़े जोड़े में बनते हैं, देखिए यहाँ पे जोड़े जोड़े आपको दिख रहे होंगे, इस तरीके से ही हमारे फंदे बनेंगे ये। तो आप समझिएगा कि आपका डिजाइन ठीक आ रहा है। ये देखिए इस तरह से, फिर ऐसे ऐसे हम पूरा ये बनाते जाएँगे जितने भी आपको फंदे हैं। ध्यान रखिए ये हमने दो दो फंदे काउंट, दो चार छः आठ दस, क्योंकि दो दो फंदे बन रहे हैं, इसको एक मत समझिएगा ये दो दो फंदे हैं। एक बार मैं फिर से आपको बता देती हूँ। एक बार देखिए जब पहला फंदा बनाएँगे अंगूठे के इस तरीके से ऊपर को लेंगे, फिर यहाँ से हम डालेंगे और यहाँ से फंदे की बुनाई करेंगे। अब जब दूसरी बार बनाएँगे तो हमारा अंगूठा ऐसे अंदर जाएगा और इधर वाले धागे को हम पकड़ेंगे और ऐसे फंदे को बना लेंगे, ठीक है। यही बस इसी तरीके से हमने बनाते जाना है, ये ऐसे फिर ऐसे। ये देखिए यही दो टेक्निक है जो हमें बार बार रिपीट करनी है। एक बार तो फंदा जैसे हम ऐसे बनाते हैं वैसे ही करना है और दूसरी बार हमने इस तरीके से करना है। तो आपका जो है बहुत अच्छा जिग जैग वाला बॉर्डर आएगा ये, बहुत ही ब्यूटीफुल सा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं, ये देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये देखिए किस तरीके से आ रहे हैं ये फंदे। तो मैं थोड़ा सा और लगा के आपको बता देती हूँ। ये देखिए ऐसे आ गया होगा। अब ये ये फंदे हम किस तरह से डालते हैं, किस तरह से हम cast on कर रहे हैं। तो उसके बाद देखिए मान लीजिए आपका पूरा ये लग गए फंदे, उसके बाद आपने क्या करना है, इस तरफ को आ जाइए, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो इस साइड से इसको बॉर्डर को। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये पहले को उतारेंगे ऐसे फंदे को, और अब हम इनकी बुनाई करना स्टार्ट करेंगे। धागे को आगे की तरफ लाएँगे और ये सारी रो हम उल्टी बुनाई करते हुए कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये एक हमारी ये रॉन्ग साइड की तरफ को होगी, तो ये सारी सिलाई हमारी उल्टी बनेगी। ये हमने पूरी उल्टी बुनाई कर लेनी है। उसके बाद आप कोई भी बॉर्डर डाल सकते हो इसके ऊपर। तो मैं ये उल्टी बुनाई करके आपको दिखाती हूँ। तो ये रो मैंने यहाँ पे उल्टी बुनाई करते हुए कंप्लीट कर ली है पूरी, ठीक है। अब आप दूसरी साइड से इसको बॉर्डर को देख सकते हो। ये देखिए किस तरीके से दिख रहा है। अब यहाँ पे आप कोई भी बॉर्डर बना सकते हो, एक फंदा उल्टा एक सीधा, इस तरीके से भी बना सकते हो, या दो उल्टे दो सीधे, या कोई भी बॉर्डर। आपने बॉर्डर के ऊपर मैंने इतनी सारी वीडियो बनाई है, या आप किसी और के वीडियो भी देख सकते हो, कोई भी बॉर्डर आप इसके ऊपर बना सकते हो। सो होप आपको ये मेरी टेक्निक पसंद आई होगी। कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ये फंदे डालने का तरीका आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। सो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।